हलो बच्चों, आज का टॉपिक हम डिस्क्रस करने जा रहे हैं डिफ्रेनस tinha смож事情 क्या होती है differentiation आपने class 11th में पढ़ा होगा ये 12th का टॉपिक है чтоб Duke class 11th में आपने पढ़ा होगा differentiation ठीक है दें, अगर मै आपसे कहूँ कि y is equal to parents 11 से uzी उठा रहे हैं इसको y is equal to x square plus 5x plus 7 तो आप कहेंगी भाई x की value अगर हम change करेंगे तो y की value भी change होगी यानि कि जो y है वो x पर depend करता है यानि हम कह सकते हैं y is the function of x यानि y x का function है अगर x change होगा तो y change होगा यानि अगर x में मैं change कर दो delta x तो y में कितना change हो जाएगा y plus delta y और यह जो delta y upon delta x है इसी को कहते हैं change in x where y with respect to x और if this change is very small तो इसी को लिखा जाता है dy by dx अभी हम direct differentiation बता रहे हैं differentiability अलग concept है हम differentiation की बात कर रहे हैं यानि change in y with respect to x x में change होने से y में कैसे change होता है इसके बारे में हम बात करने जा रहे हैं अब कुछ formula है जरा उन्हें समझने पहले आप जब हम dy by dx की बात करते हैं तो y का x का function होना जरूरी है यानि y x पर depend करना चाहिए इसमें x भी change हो रहा है और y भी change हो रहा है तो अगर आपका differentiation करना हो x to power n देखे x यहाँ पर क्या है variable है चेंज हो रहा है और n क्या यहाँ पर है constant है तो अगर इसको आप differentiation करेंगे तो आप कहेंगे dy by dx यह जो dy by dx है यह इसको differentiate करता है इसलिए इसका नाम है differential operator differential operator इसको कहा जाता है क्योंकि यह इस function को differentiate करता है differentiate करता है मतलब यह दिखाता है कि x में change होने पर कैसे y change हो रहा है यह आपको करना है dy by dx से लिखने का तरीका है y मतलब x to power n इसका differentiation क्या होगा n x to power n minus 1 n is a constant तूसरा formula आपको जो याद करना है कि अगर y is equal to कोई constant हो जिसमें x ना हो इसका मतलब इसमें x है नहीं तो जब इसको हम dy by dx करेंगे differentiating y with respect to x यहनि dy by dx आप constant हमेशा 0 होता है क्योंकि इसमें कोई x की value है नहीं x का function है नहीं तीसरा formula है अब मैं डायट लिख रहा हूँ यह दर dy by dx करना है a to power x का a is any constant तो इसका होता है a to power x log a to base e चौता formula जो कि आपको याद रखना है वो है d by dx of e to power x e to power x का differentiation होता है e to power x e is the exponential function a is any constant मतलब अगर मैं एक एक एक्जामपल लूँ कि मैंने का भई d by dx करिए 10 to power x तो आप कौन सा formula अपला ही करेंगे a to power x का और x जोगे क्या होगा 10 होगा तो यह हो जाएगा 10 to power x log 10 to base e calculus में जो भी आप पढ़ेंगे उसमें log में अगर base नहीं दिया है तो base will always be e base हमेशा e होगा फिर्फ formula है तो अगर आपको d by dx करना हो log x का और इसमें कोई भी base ना दिया हो तो base will always be e तो इसका differentiation होता है 1 by x और छठा formula है d by dx of log x और कोई base constant दिया हो base a तो यह हो जाएगा 1 by x log e to base a तो यह आपके 6 differentiation की formula है हम differentiability अभी discuss नहीं कर रहे हैं हम direct differentiation बता रहे हैं कि differentiation कैसे आपको याद करना है देखे अगर मैं आपको से कहूँ कि d by dx करना है log x तो यहाँ पर base नहीं दिया हुआ है और हमने का अगर log का base ना दिया हो तो base हमेशा क्या लिया जाएगा e लेकिन हमने base दे दिया 5 तो you will apply this formula log x to base a क्या होता है 1 by x log e to base 5 यह 6 formula आपके algebra के हैं जिने आपको याद करना है यह basic concept है इसके बाद 6 formula trigality के देखे उनका differentiation क्या होता है अगर आपको करना हो आपने 11th class में first principle से differentiation पढ़ा होगा वहीं से derive होकर क्या आए है d by dx of sin x sin x का differentiation होता है cos x d by dx of cos x cos x का होता है minus sin x d by dx of tan x tan x का differentiation होता है sec x to iris d by dx of sec x sec x का होता है sec x into tan x ही याद करने पढ़ेंगे आपको यह करीब 15 formula है 18 formula है 18 formula है आपको याद करने पढ़ेंगे और process है वो अपने आप आ जाएगा आपको अगला formula है d by dx of cot x होता है minus cos x square x और d by dx of cos x होता है minus cos x into cot x यह डिफ्रेंसेसर आपके टिग्रमेटिकल है और छे formula है आपके टिग्रमेटिकल के जो inverse टिग्रमेटिकल फंक्चन है उनके formula है 13th d by dx of sin inverse x होता है 1 अपन under root 1 minus x square d by dx of cos inverse x minus 1 upon under root 1 minus x square d by dx of tan inverse x 1 upon 1 plus x square d by dx of cot inverse x minus 1 upon 1 plus x square d by dx of sec inverse x 1 upon x under root x square minus 1 or d by dx of cosec inverse x minus 1 upon x under root x square minus 1 तो ये आपके 18 formula है differentiation के ये लगभग 11th class पे थोड़ा बहुत basic concept differentiation का आप पढ़ चुके हैं और यहाँ पर थोड़ा सा उससे उपर उठके question दी हुए है इसलिए ज़रा साउधान होके समझिएगा इसके आगे के concept कैसे लगाए जाएंगे देखिए जैसे हमने आपको बताया कि x to power n का जो differentiation होता है वो n x to power n होता है यहाँ अगर y बराबर x to power n लिखा हो और इसको आपको x के respect में differentiate करना हो यह दी बाइ डी अक्स of x to power n तो फामुला होता है n x to power n-1 यह 18 फामुले जो याद रखेगा क्योंकि इसी 18 फामुले में इसे basic concept पुरे आगे के आएंगे देखिए ध्यान से यह x variable है यह power में constant है आपके हिसाब से यहाँ x ही होना चाहिए लेकिन माल लिया हमने y बराबर लिख दिया a x plus b whole to power n जब भी whole power आएगी हम फामुला क्या आद करेंगे x to power n का यहाँ क्या होना चाहिए यहाँ पर x होना चाहिए अब इसको फिलहाल हम मन में x मानते हैं दो method हैं देखिए first method जो direct method है वो हम use करेंगे second method assumption method है देखिए हम इसको differentiate करना चाहते हैं dy by dx dy by dx of ax plus b to power n समझेगा जब भी whole power लिखा हो जब भी लिखा हो आप इसको x power n मान के चलेंगे इसके अंदर क्या लिखा उसे आपसे मतलब नहीं है मतलब इसको पूरे को आपके मन में क्या मान लेना है यह पूरा x लिखा हुआ है x power n का differentiation क्या होता है n x x मतलब जो लिखा हुआ है 2 power n minus 1 हो गया differentiation लेकिन यह x नहीं है यह x प्लस भी है इसको assume किया है आपने x तो हम यहाँ पर क्या करेंगे d by dx इसका दुबारा कर देंगे बस इतना ध्यान रखीगा इसको आपने मन में x माना है जब भी whole power हो अभी और हम example देंगे जब भी whole power हो तो इसको आप क्या मानेंगे मन में x x to power n का क्या होगा n x to power n minus 1 लेकिन यह खुद में x नहीं था तो इसको दुबारा differentiate कर देना है तो यह क्या होगा n into ax plus b to power n minus 1 into अब इसको differentiate करते हैं पहले differentiate किसका करेंगे ax का और plus differentiate करेंगे b का यह हो गया आपका n into ax plus b to power n minus 1 ax में a क्या है देखें अकेला अगर a जैसे यहाँ पर b अकेला है अकेला b constant होता है लेकिन अगर वो x से साथ multiply में हैं तो coefficient हो जाएगा तो a तो हो गया बाहर अब differentiation x का क्या होगा 1 तो a into 1 और b का हो गया 0 तो यह क्या गया a into n into ax plus b to power n minus 1 यह differentiation का तरीका होता है फिर समझेगा जब भी whole power हो तो उसको हम मन में क्या बानेंगे x एक और example लेते हैं जैसे मैंने आपको दे दिया y is equal to sin square x इसका मतलब क्या होता है आप कहेंगे भाई इसको लिखा जाता है sin x whole to power 2 पहले आप इसको disturb मत करिए simply differentiating with respect to x लिखिए differentiating with respect to x अभी question को नहीं मालूम है कि आप इसको कैसे लगाएंगे d by dx of sin x whole to power 2 जड़ा देखी जब भी whole power होती है हमने कहा यह क्या है x लिखा हुआ जब भी whole power होती है इसको मन में हमने x माल लिया x to power 2 formula क्या होता है 2 x मतलब sin x 2 power 2 minus 1 लेकिन हमने क्या होता है भाई यह तो x था नहीं यह तो कुछ और लिखा हुआ था इसको आपने माना है x तो आप क्या करेंगे इसको दुबारा differentiate कर दीजिए sin x यारि कि 2 into sin x तब आप इसको differentiate करेंगे यह ध्यान रखिएगा यहाँ पर आप d by dx और sin x मत कर दीजिएगा यह चीज यहाँ पर गलत है जब यह differentiate हो जाएगा तब इस sin x का दुबारा differentiation किया जाएगा तो जितने भी standard formula है उसमें x की जगे अगर कुछ और आता है कुछ और आता है तो उसको आप क्या मानेंगे x मान के उसको differentiate करेंगे ठीक है डिफ्रेंजिबिल्टी concept हम चुक्क अभी हम ncrt की excite dises कर रहे हैं उसमें बहुत question नहीं दिये हुए है यह हम rd सर्मा से dises करेंगे अब जरा समझेगा इसका दूसरा method भी एक होता है उस method को आप adopt भी कर सकते है नहीं भी करना चाहें तो कोई दिक्कत नहीं है second method क्या है देखिए हमने कहा y बराबर ax plus b hold to power n जोना साउधान यह क्या होना चाहिए आप कहेंगे भाई यह x होना चाहिए लेकिन यह x तो है नहीं तो हम क्या करेंगे इस ax plus b का कुछ नाम दे देंगे इसका नाम दे दिया हमने t तो y is equal to क्या हो जाएगा t to power n अब देखिए यह t to power n आ गया y किसका function है t का function है और t किसका function है x का function है तो indirectly y x से जुड़ा हुआ है लेकिन directly y x से नहीं जुड़ा हुआ है लेकिन आपको करना है y को x के respect में differentiation चुकि y x का direct रिस्सेदार नहीं है तो y किसके पास जाएगा t के पास जाएगा यह यह को आप differentiate करेंगे किसके respect में t के respect में फिर t जाएगा x के साथ नहीं बतरब dy dx of t करेंगे तो dy by dt into dt by dx इसको कहा जाता है chain rule यह chain rule कहलाता है तो अब dy dt of y y का मतलब t to power n into dy dx of t t का मतलब ax plus b अब t to power n का क्या हो जाएगा n t की power n minus 1 और ax plus b का हम बता चुके है a यह बताए जा चुका है t की value रोग दीजे उठा करके n into ax plus b to power n minus 1 into a यह प्रांजर हो गया थोड़ा सा इसको हिसाब से लिग दीजेगा ax plus b to power n minus 1 तो इस प्रकार से इसको differentiate करेंगे जब भी x स्रीगे कुछ और लिखा होगा जैसे मैं एक और example लेता हूँ method हम कोई भी adopt कर सकते हैं यह t वाला भी assume कर सकते हैं diet भी कर सकते हैं लेकिन direct में कोई step आप omit नहीं करेंगे कोई छोड़ेंगे नहीं क्योंकि steps के marks होते हैं अगर step आप छोड़ देते हैं तो marks उस step के cut कर दिये जाएंगे जैसे माल लिया हमने differentiation पढ़ा अगर y is equal to sin x हो और हमको इसको differentiate करना हो d by dx of sin x तो sin x का differentiation हमें क्या पढ़ा है कि cause x होता है अब ज़रा देखी अगर मैं अब देखो y is equal to sin x square अब यहां लफड़ा हो गया देखिए sin square x अलग चीज होती है इसका मतलब होता है sin x का whole square और sin x square का मतलब होता है square of the angle x square अब इसका first method देखिए जो direct method हम बताते हैं यह आप apply exam में कर सकते हैं आपको इसको dy by dx करना है मतलब dy by dx of sin x square अब ज़रा समझेगा हमारे standard formula को पकड़िएगा आप कहेंगे भाई इसका angle क्या होना चाहिए हम कहेंगे x होना चाहिए लेकिन यहाँ पर क्या है x square है तो आप इसको मन में x माल लीजे तो side x का differentiation cause x x का मतलब x square लेकिन यह x नहीं था तो इसको आपको दुवारा differentiate करना पड़ेगा तो यह हो गया cause x square और x square का differentiation 2x तो यह आपका जाएगा 2x cause x square तो यह आप method adopt करेंगे direct method लेकिन यह कर सकते हैं यह step कोई भी omit नहीं होना चाहिए अगर हम second method इसका apply करना चाहें तो हमारा standard formula देखिए हमने कहा y is equal to sin x square आप अपने आप से formula सर्च करिए आप कहेंगे sin x का differentiation होता है x की जगे x square लिखा हुआ है तो आप क्या करेंगे x square को माल लेंगे t माल लिया हमने अब आप dy y dx निकालना चाहते हैं लेकिन अच्छा जब आपने इसको मारा तो y की value क्या हुई y की value sin t हो गई आप y को x के respect में differentiate करना चाहते हैं लेकिन y direct x से नहीं जुड़ा है y किसे जुड़ा हुआ है t से और t किसे जुड़ा हुआ है x से y किसके बास जाएगा t की बास जाएगा तो पहले y को differentiate किसके रسمक्ट परेंगे t के respect में फिर t को differentiate करेंगे x के respect में बासमाई आप कियांगे भाई x के respect में differentiate करना है इसके पास तो x है नहीं और अभी आपने बताया जिसमें x नहीं होता है वो constant होता है ठीक है सही हमने बताया लेकिन ये indirectly x से जुड़ा हुआ है इसलिए x का indirect function है x के change होने पर t change होगा t के change होने पर sin t change होगा sin t के change होने से y change हो रहा है यहरे t के बदलने से y की value बदल रही है तो यह आएगा d by dt of y y मतलब sin t into d by dx of t मतलब x square तो यह हो गया cos t into x square का 2x तो 2x cos t का मतलब x square तो यह method आपका differentiation का है तो 99% यही apply करेंगे जिस समय आपसे differentiation पूछा जाएगा differentiate this function with respect to x तो you have to show all the steps लेकिन आप कोई और question लगा रहे है और उसमें directly a differentiation आ गया तो आप directly a लिख सकते हैं यहाँ से diet यहाँ आ सकते हैं लेकिन जब differentiation आएगा तो यहाँ से यहाँ आप आएगे तो marks यह वाले आपके cut हो जाएगे ठीक है अब हम exercise लेके चलना है ncrt की यह आपकी 5.2 है इसके difference system बताने जा रहे हैं हम direct method बताएंगे यह वाला method नहीं बताएंगे लेकिन आप चाहें तो लगा सकते हैं यह difference ability ज़रूर है लेकिन इस exercise में difference ability के एकिवल दो questions है last के दो questions ठीक है वो हम जब ncrt resistance करेंगे वहाँ बताएंगे sorry rd सर्मा में ठीक है क्योंकि यहाँ question difference ability के है नहीं तो जब आँ समझेगा यह इसको difference ability न कहिए इसको आप differentiation कहिएगा ठीक है यह है आपका fundamental of differentiation इसको आप differentiation कहिए differentiation कहिए ncrt exercise है 5.2 देखिए पहला question differentiate y is equal इसको y नाम देते हैं y is equal to sin x square plus 5 देखिए इसको मत आप show होने दीजे इस question को कि आप इसको लगा नहीं सकते आप पहले डाल लिखे differentiating with respect to x dy by dx यह d कोई बहुत बड़ी बला नहीं है d मतलब delta मतलब change हम दिखाना चाहते है x के बदलने पर y कैसे बदलता है चुकि इसमाल change है इसलिए इसको d लिखा गया है तो d by dx of sin x square plus 5 अब जना यहां रुख जाईए जब question लिख लिए आपने इतना तो लिखी लिए आपने आपने न देखिए जब हमने इसको सोचा तो हमने का भई मेरे पास differentiation का formula किसका होता है यहां क्या होना चाहिए यहां पर x होना चाहिए लेकिन x नहीं है तो हमने मन में इसको क्या माना x sin x यह पुरा x है मन में मानें जहां जरूत पड़ेगी वो लिखेंगे ही हम sin x का differentiation cos x x मतलब x square plus 5 लेकि जैसे आप इसको x मानोगे अभी तो इसको मालूम नहीं का आप इसको x मान रहे हो और जैसे आप cos x square plus 5 लिखोगे यह गुसा जाएंगे तो इसको खुश करने के लिए इसको दुवारा differentiation करेंगे इसका तो यह हो गया आपका cos x square plus 5 और x square का 2x और 5 का 0 तो आगया 2x cos x square plus 5 तो यह differentiation हुआ आप चाहे तो इसको t मान सकते हैं y बराबर sin t हो जाएगा और अभी जो हम chain rule बताए हैं उस method से भी लगा सकते हैं second question देखी लो y is equal to cos sin x y is equal to cos sin x cos into sin x is not there sin x is the angle of cos differentiating with respect to x differentiating with respect to x dy by dx is equal to dy by dx और y का मान रख दो cos sin x यह मान रखने के बाद एक second के ले रुख जाईए आप देखें formula क्या होता है cos x यह angle कितना होना चाहिए x होना चाहिए x यह क्या लिखा है sin x लिखा है इसको मन में आप क्या मानेंगे x मानेंगे आपको मान लीजी आप causes का differentiation minus sin और x क्या है sin x लेकिन यह तो साथ x थे नहीं यह तो sin x थे तो इसको दुबारा आप differentiate कर दीए dy dx of sin x यह से शोकर ना पनेगा यह जब differentiate हो जाएगा तब इस sin x करेंगे यह नहीं लिखेंगे आप तो minus sin sin x और sin x का differentiation causes तो इसका multiply मत कर दीजेगा तो sin x is the angle of sin यह multiply नहीं होगा अब देखिए third question क्या होगा third question है आपका sin ax plus b अभी हम बता चुके हैं sin x plus b का उसको आप third अपने आप लगा लेंगे fourth question देखिएगा step by step सोचते जाओगे तो आ जाएगा और calculus वारे हम बता देए यह बहुत ही खतरनाक तो नहीं है लेकिन खतरनाक से कम भी नहीं है अगर यह basic concept प्रकड़ में आ गया तो बहुत easy यह है अगर basic छूड़ गया इसका तो फिस आप लगा नहीं सकते इस questions को और जितने भी आप math पढ़ेंगे यह जो branch of math है calculus वो पूरी mathematics का तकरीबन 40% जितना भी आप पढ़ोगे आगे चलके 40% के वले ही calculus है तो इसका fifth, fourth question देखिए y is equal to sec tan root x sec tan root x अभी इसको देख करके मत घबडाई है अरे दादाई बहुत भेंकर है अभी आप इसको जो है सोचने का मौका मत दीजेए आप इसको लगा नहीं सकते हैं आप लिखे differentiating with respect to x d by dx साब sec tan root x अब step by step दिमाग लगाईएगा देखिए हम जानते हैं कि sec x का differentiation होता है sec x tan x यहाँ क्या होना चाहिए यहाँ पर x होना चाहिए तो आप मन में इसको x माल लेजे तो sec x का differentiation क्या होता है sec x x का मतलब tan root x into tan x tan x मतलब tan root x हो गया difference है सर्फ किसका हुआ है sec x का हुआ है इसको मन में हमने पूरे को x माना था अब यह तो x था नहीं तो इसको फिर differentiate कर दो d by dx of tan root x यहां तक बासमत्वार आ गही होगी अब देखे ज़रा sec यह multiply में नहीं है tan root x is the angle of sec tan root x is the angle of 10 तो tan 10 का multiply मत कर देना तो sec tan root x into tan tan root x अब ज़रा यहां समझीगा यह जो tan का angle है यह क्या होना चाहिए आप कहेंगे भाई x होना चाहिए है क्या root x है तो इसको मन में आप क्या मानेंगे x मानेंगे tan x का differentiation sec square x sec square x मतलब root x लेकिन यह x था नहीं था आपने x माना तो तरीका क्या होता है इसको x माना है इसलिए आप इसको differentiate करिए आप कहेंगे भाई यहां क्यों नहीं differentiate आपने किया देखिए हमने इस पूरे को x माना था तो पूरी इस पूरे को differentiate करेंगे और जब हमें इसे x मानने का मोका आएगा तब मैं इसको differentiate करेंगे जब जिसका जहां मोका होगा उसको वहाँ पर differentiate करेंगे ति क्या हो जाएगा sec tan root x into tan tan root x into sec square root x यहाँ पर आईए root का मतलब क्या होता है power 1 by 2 यहनि अगर इसका मतलब मैं आप से पूछू तो आप कहेंगे x to power 1 by 2 यहनि x to power n क्या होता है n x to power n minus 1 यह minus 1 हो जाएगा तो इसको पहले लियाओ तो 1 by 2 root x into sec tan root x into tan tan root x into sec square root x तो इस प्रकार से equation step by step लगाएंगे इसलिए इसको chain कहा गया है chain rule तो देखेंगे chain मतलब चली जा रही है पहले आपने इसको x माना जब इसका मौक आया तब आपने root x को x माना ठीक है तो this is the question number 4 third हम बता चुके इसके पहले ज़रा 5th question 5th question देखने के पहले दो methods और देखें पहले फिर हम बात करते हैं देखें अगर जो हमने differentiation बताए हैं इसमें अलग-अलग function थे sin अलग था cause अलग था अगर मान लिया y बराबर दो function multiply में लिखे हूँ दोनों function है variable है sin x है एक e to power x है अगर 5x है तो यह multiply मत मानिएगा 5 तो coefficient इसका है constant है तो अगर इसको differentiate करना हो तो उगा first function into differentiation of second function plus second function into differentiation of first function यह formula होता है और अगर दूसरा method कि अगर इस division होता denominator upon denominator और इसको differentiate करना जाते division rule तो आता है denominator हर और answer है answer हर denominator b by dx of numerator minus numerator d by dx of denominator upon denominator का whole square तो यह method यह adapt होंगे इसी पर based है question number आपका fifth और six तो आप फिफ्थ question देखिएगा fifth question है y is equal to sin ax plus b upon cos cx plus d sin ax plus b upon cos cx plus d अब आपने के साब यहाँ पर x होना चाहिए हम इसको x मानेंगे अभी कुछ नहीं मानेंगे जब जिसका differentiation करेंगे तब वहाँ मौक आएगा तब वहाँ उसको x मानेंगे ठीक है फिलाल लिखेंगे differentiating with respect to x यहनि dy by dx फामुला देखें denominator यहनि cos cx plus d इसको इधर लगाए है क्योंकि यह बड़ा फ्रॉड़ा सत जगे लेगा देखें यह इधर लगाए dy by dx denominator cos cx plus d into differentiation of numerator sin ax plus v minus numerator sin ax plus v into differentiation of denominator into differentiation of denominator whole upon denominator whole square यहनि cos square cx plus d अब ज़रा देखें क्या इसको आप differentiate कर रहे हैं इसको g नहीं तो इसके cx plus d से हमको कोई मतलब नहीं है इसको ऐसे ही लिखा रहेने दीजी cos cx plus d into यहाँ प्याईए इसको आप differentiate कर रहे हैं यहाँ क्या होना चाहिए यहाँ पर x होना चाहिए x है नहीं है तो क्या करेंगे इसको आप x माल लीजे sin x का differentiation cos x यहनि cos ax plus b अब इसको दुबारा differentiate कर यह तो देखें अब direct यहाँ कर सकते हैं क्योंकि यहाँ main aim क्या था division rule ax का differentiation a x का 1 होता है और b का 0 तो यह क्या हो गया a इसका हो गया minus क्या इसको differentiate कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं इसको ऐसे ही लिखा रहे हैं तो sin ax plus b into इसको देखे यहाँ पर मैंने इसको 1 में x माल लिया cos x का differentiation sin x होता है तो यह sin c x plus d minus में होता है तो यहाँ minus लगा दिया अब यह minus देखें अब यह subtraction ऐसा लग रहा है तो यहाँ तो इसको हटा के यहाँ plus कर दीजे या यहाँ इसको curly bracket कर दीजे अब इसको फिर differentiate करेंगे इसका क्या हो जाएगा c upon cos square cx plus d चुकि यहाँ कोई trinomatical identity नहीं लग रही है इसको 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 छोड़ देंगे अगले step में इक काम कर सकते हो कि यह जो a है वो यहाँ लिख दो और यह जो c है वो यहाँ लिख दो बस this is your answer this was question number 5th 6 देखिए ज़रा ncrt x size 5.2 class 12th differentiation इसमें differentibility अभी distance नहीं किया हम direct differentiation बता रहे है question number 6 y is equal to cos x cube cos x cube into sin square x to power 5 ज़रा ध्यान से इस question को पकड़िएगा यह multiply में लिखा हुआ है तो पहले तो हम बता चुके हैं कि अगर multiply में माल लिया first or second function हो तो कौन सा rule यहाँ पर लगता है first function into differentiation of second function minus plus second function differentiation of first function देखें आपर पहले से square का मतलब क्या होता है एक मतलब चेंज करके लिए जिएगा इस square का मतलब होता है sin x to power 5 whole to power 2 यह y लिखा हुआ है और यह दो function multiply में लिखे हुए है अब इसको हम differentiate करने जा रहे है first function cos x cube into अभी हमने क्या का जब जिस function को differentiate करेंगे तब उसके बारे हम बात करेंगे वहाँ क्या करना है आप d by dx साफ sin x power 5 का whole square plus second function sin x power 5 का whole square into d by dx साफ cos x cube अब ज़रा समझिएगा क्या इसको differentiate कर रहे है नहीं कर रहे है तो अभी इसको ऐसे लिखा रहे हैं दीजिएगा cos x cube यहाँ पे आईए अभी हमने बताया कि whole power जब भी होगी जब भी whole power होगी तो आप इसको क्या मानेंगे x मानेंगी इसको मन में x मान लीजिए x to power 2 तो क्या हो जाएगा 2 into sin x power 5 की power 1 यह पूरा x था नहीं था आपने x माना तो इस पूरे को दुबारा differentiate करना पड़ेगा sin x power 5 यह इसका काम खताम हो गया प्लस अभी इसको नहीं कर रहे यह लिखना है अभी आपको sin x power 5 का whole square into अब यहाँ पे आईए यह cause x होना चीए यह पूरा क्या होना चीए यह पूरा x होना चीए x है नहीं है मन में क्या मानेंगे x मानेंगी क्या होगा minus sin x cube इसको bracket में लिखेगा और x cube को हम दुबारा differentiate करेंगे इसको chain rule कहते है अभी chain बंती चली जा रही है तो यह 2 पहले कर दीजे 2 cause x cube into sin x power 5 यहाँ पे आईए हम differentiation sin x power 5 का करने जा रहे है इसका angle क्या है आप कैंग x power 5 है क्या होना चाहिए x होना चाहिए इसको मन में आप क्या मानेंगे x मान लीजे sin x का differentiation cause x यानि cause x power 5 और x power 5 को फिर differentiate करिए जो x नहीं है उसको आपने x माना है तो उसको differentiation करने के बाद जिसको x माना है उसको differentiate दुबारा करना पड़ेगा यह minus लगा यह plus है minus कर दीजिए sin x power 5 का whole square into sin x cube और x cube का क्या हो जाएगा 3 x square देखें 5 x power 4 होगा इसको पहले लिख रहे हम 2 into 5 x power 4 into cos x cube into sin x power 5 into cos x power 5 इसका हो चुका है यह लिख चुके है minus यह पहले लिख दीजिएगा 3 x square इसको फिर इसी प्रकार से लिखा जा सकता है sin square x power 5 into sin x cube तो यह आपका answer है इसमें थोड़ा change हो सकता है अपने 11 पढ़ा होगा यह दोनों के angle same है तो जब angle same होता है तो 2 sin theta into cos theta is the formula of sin 2 theta 2 होना यह 2 इसके साथ adjust कर दो यह 2 इसके साथ adjust कर दो इतने के साथ और 2 sin x power 5 into cos x power 5 इसको लिख सकते हैं sin 2 into x power 5 हो सकता है इस answer लिखा हो वैसे this is your answer और यह आएगा आपका 2 उदर हटा दिया है यह पहले 2 यहां लिखा हुआ था यह आएगा 5 x power 4 cos x cube minus यह लिख दीजें उठागर के 3 x square sin square x power 5 into sin x cube तो यह लिख सकते हैं कोई ज़रूत इसकी है नहीं आप कोई पहले वाला answer लिख सकते हो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो this is the 6th question अब ज़रा देखिए 7th question क्या है 9th और 10th में differenceability है उसको जब differenceability बताया जाएगा R.D. Sharma next video में हम बताएंगे तब उहां बताया जाएगा इसको Question No.7 देखिए य इसको तो 2 इंटो अंडरूट cot x square देखिए जान से पहले तो रूट अडराई यहां से आएगा 2 cot x square to power half अब आप पहलेंगे दो function है function नहीं है यह constant है यहाँ तो इसको राम coefficient है तो यह multiply rule नहीं लगेगा product rule नहीं लगेगा यह बहार लिखा रहेगा अगर यह कोई x का function होता तब दो function माने जाते इसको लिखेंगे differentiating with respect to x तो dy by dx is equal to 2 इधर लिखा रहे दो dy dx of cot x square to power half अभी देखिए हमने क्या हमता है whole power का concept समझेगा हमने का जब भी whole power होती है आप इसको मन में क्या मानते हैं इसको x मानते हैं तो क्या हो जाएगा यह तो टूबा लिखा हुआ n x का मतलब cot x square to power half minus 1 अब यह तो x था नहीं इसको आपने x माना है इसको दोबारा differentiate कर दो dy dx of cot x square यह टू-टू कर जाएगा यह क्या हैगा cot x square to power minus half इसको मन में x मानो क्योंकि यह angle है यह x होना चाहिए cot x का differentiation minus cos x square x तो minus cos x square x square और x square को दोबारा differentiate करना पड़ेगा क्योंकि यह x square नहीं था आपने assume किया है तो यह हो गया आपका minus बहार कर दो यह दिखिए minus half है तो यह अपान में आएगा 1 upon under root cot x square into cos x square x square और x square का 2x और अगले step में इसको पहले कर दो तो आएगा minus का 2x cos x square x square upon under root cot x square यह 7th question है and 8th question देखिए क्या इसका है cos root x y is equal to cos root x जो इसको differentiate करेंगे आप अब देखिए यहाँ पर angle है root x angle क्या होना चाहिए x होना चाहिए तो हमने मन में क्या बाना x cos x का differentiation minus sin x x मतलब root x और root x को आप दुबारा differentiate कर दो माइनस sin root x root का मतलब क्या होता है power half होती है तो यह क्या हो जाएगा क्या यह जो लिखा है यह x power half लिखी वी है तो half x power half minus 1 तो minus यह minus half होगा तो 1 by 2 root x कर सकते हैं और sin root x कर सकते हैं तो यह differentiation की questions है चुकि इसके दो question और बचे हैं उस पर differentiability test करनी है वो अभी आपने नहीं बताई है वो next video में discuss करेंगे इसको लगा लिजेगा ओके थैंक्यू करेंगे बताई हैं